नमस्कार, ओम सर्वपितृभ्यो नमः। मित्रों, श्राद्ध पक्ष में इस बार श्राद्ध जो शुरू हो रहा है, हम आपको बता दें, उसमें नवमी का श्राद्ध से हम शुरू कर रहे हैं। मतलब 30 सितंबर को नवमी का श्राद्ध है और 6 अक्टूबर को श्राद्ध खत्म हो रहा है। तो 24 ये हाँ 20 को पूर्णिमा का श्राद्ध, 20 सितंबर से श्राद्ध शुरू होगा। पूर्णिमा वाला श्राद्ध, जिसके पितर पूर्णिमा को मरे होंगे, दिवंगत हुए होंगे, महालयारंभ वो 21 को है। तो 21 को कृष्ण प्रतिपदा है, आश्विन कृष्ण प्रतिपदा 21 को है। और हमने जो शुरुआत किया है वो 30 सितंबर से, जब नवमी का श्राद्ध है और अविधवा नवमी, जो सुहागन स्त्रियां जो मरी होती हैं, मातृ नवमी कहते हैं, वो 30 सितंबर से है। तो नवमी के श्राद्ध से लेके और 6 अक्टूबर तक अमावस्या का श्राद्ध, सर्वपितृ अमावस्या, जिस जिन पितरों की तिथि का पता ही नहीं कि किस तिथि में पितर दिवंगत हुए थे, मरे थे, उनके लिए है। ये आयोजन हम करेंगे गया बिहार में, जिसमें हम आपको बुला भी रहे हैं। अगर आप आना चाहते हैं तो हम आपका स्वागत करते हैं। कोरोना वोरोना तब तक खत्म हो जाएगा, सितंबर में है। आकर वहां रहते हुए हमारे साथ भागवत का श्रवण करिए, भागवत का पाठ सुनिए और इसी के साथ साथ भागवत के साथ साथ जुड़ सकते हैं हमारे साथ विशेष लाभ लेने के लिए, विशेष शुभत्व लेने के लिए, विशेष आनंद लेने के लिए। यह आनंद आपके जीवन का परमानंद होगा, सकारात्मक आनंद होगा। आज पितृ से जुड़ी एक बड़ी रोचक जानकारी देते हैं। संतान भाव अगर किसी का पंचम दूषित हो, पिछले दिनों हमने एक वीडियो डाला था जिसमें हमने बताया था कि अगर किसी के जन्मांक में प्रेम नहीं है तो पक्का पितृ ऋण होगा, क्योंकि पंचम का संबंध सूर्य से भी होता है और पंचम का संबंध प्रेम से भी होता है। आज बता रहे हैं पंचम का संबंध संतान से भी होता है। तो अगर किसी के जन्मांक में पंचम भाव पीड़ित हो, पंचमेश पीड़ित हो, आवश्यक नहीं कि पितृ ऋण सिर्फ सूर्य की पीड़ा से ही पता चले। यकीन मानिए मेरी बात का, पंचम भाव की पीड़ा से भी पितृ ऋण निकलता है। पंचम में अगर किसी के राहु बैठा है मजाल क्या है ऐसा इंसान संतान का सुख, वंश का सुख पा जाए। जनरली तो बच्चा होगा ही नहीं, अगर हो जाएगा तो लंबी आयु का नहीं होगा, लंबी आयु का भी हो गया तो बहुत आज्ञाकारी चरित्रवान नहीं होगा। पंचम के राहु या पंचमेश के साथ राहु वाले इंसानों को हमने अक्सर ये कहते सुना है कि इससे अच्छा तो वंश ही ना चलता। माँ कहती है तो कोख में ही क्यों नहीं मर गया। बहुत सारी माताएं ऐसा बोलती हैं, हमारे सामने बोली हैं। जब संतान बदला लेने आती है, जब संतान, कितने हजार केस, अखबार तो डेली दो चार केस, मतलब जो नॉलेज में आ जाते हैं, मार दिया, पटक दिया, वृद्धाश्रम छोड़ आया, बात नहीं करता है, पैसे के लिए मारता है, मतलब दुनिया भर की चीज़ें। ठीक वहीं श्रवण कुमार जैसे भी हैं जो कांवर में बिठा करके और तीर्थाटन को लेके गए थे। श्रवण कुमार जब राजा दशरथ ने शब्द भेदी बाण से श्रापवश उनको मारा था, वो भी थे आज्ञाकारी, जिनका एग्जाम्पल उदाहरण आज भी दिया जाता है। तो अगर पंचम भाव का संबंध कहीं से भी राहु या नीच के ग्रह से हो जाए तो भी आप पर पितृ ऋण है, इसको हल्के में मत लीजिएगा। बहुत आसान प्रक्रिया के तहत पितृ ऋण शांति महायज्ञ का आयोजन है। बहुत आसान प्रक्रिया के तहत आप एक बार में पूरी तरह मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। नहीं आ सकते, आने में असमर्थ हैं तो भी आप दक्षिणा दीजिए, आपके बिहाफ पर हम वहाँ ब्राह्मण बैठाकर और आपका संकल्प करवाकर आपके निमित्त शांति की व्यवस्था करेंगे। आप विदेश में हैं, आने जाने में ही एक लाख का एयर टिकट हो जाएगा, कोई बात नहीं, आप मत आइए, आप आइए ही मत, हम बैठे हैं यहाँ पर, हम आपके लिए करेंगे व्यवस्था, निश्चित रूप से करेंगे। तो पंचम की पीड़ा बराबर पितृ ऋण, जरूर संपर्क करिएगा, फायदा हंड्रेड परसेंट होगा। नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है, तारीख याद कर लीजिए, 30 सितंबर से लेकर के 6 अक्टूबर। लंबा समय है लेकिन कम समय है। नमस्कार, श्री राधे।